T20 World Cup 2024 के Super 8 के लिए West Indies ने क्या क्वालिफाई New Zealand का बाहर होना लगबगता है जिहां दोस्तो T20 World Cup 2024 के Super 8 में पहुँचने वाली एक और टीम का एलान हो गया है South Africa, Australia और भारत के बाद West Indies की टीम Super 8 के लिए क्वालिफाई कर चुकी है क्रीनदाद में खेले गए मैच में West Indies ने New Zealand को मौत दी इसी के साथ टूर्णेमेंट की मेजवान टीम ने Group C के Super 8 में जगे भी बना ली जबकि New Zealand के लिए Super 8 में पहुँचना लगबग नामुम्किन सा हो गया है अलगि थोड़े बहुत चांस टीम के हैं Super 8 में पहुँचने के लेकिन इसके लिए New Zealand को पहले अपने दोनों मैच जीतने होंगे और फिर बाकी टीमों के नतीजों पर नर्बर रहना होगा वहीं अगर अफगानिस्तान ने सुकरवार 14 जून को होने वाले मैच में पापवा नियू गिनी को हरा दिया तो कि वे टीम अधिकारिक तोर से टूनमेंट से बाहर हो जाएगी Super 8 के क्वालिफेकेशन के नजरिये से ग्रूप C की पॉइंट टेबल पर नजर डाले तो West Indies की टीम तीन मैचों में जित दर्ज करके Super 8 में पहुँच गई है वहीं अफगानिस्तान यूगांडा पापवा नियू गिनी और नियू जिलैंड में से कोई इस ग्रूप में Super 8 के लिए एक टीम पहुचेगी मौझूदा समय में अफगानिस्तान के Super 8 में पहुचने के चांस ज्यादा है क्योंकि टीम का मुकाबला कमजोर पापवा नियू गिनी से है जो दो मुकाबले पहले से हार चुकी है इसके अलावा एक मैच वैस्ट इंडीज से है वहीं यूगांडा पी एंजी और नियूजिलैंड का नेट रन रेट भी बहुत घटिया है ऐसे में अगर अफगानिस्तान की टीम अपने दोनों मुकाबले करीबी अंतर से हार भी गया तो Super 8 में पहुच सकता है त्रीनी दाद में खेले गए मैच में वैस्ट इंडीज की टीम ने पहले बल्लेवाजी करती हुए एक सो नंचसर रन बनाए यहां तक की टीम के नो विकिट अठार वे ओवर में ही गिर गये थी उस समय टीम का स्कोर 112 रन था लेकिन सेरफन रदर फोर्ड ने आखरी दो ओवर में अकेले 37 रन बनाए और मैच पलट दिया वहीं जब टीम न्यूजिलेंड की टीम 150 रनों के लक्षे का पिछा करने उतरी तो 20 ओवर में 9 विकिट खोकर 136 रन ही बना सेगी और मकाबला 13 रन से हार गई कि भी टीम की ये टूर्णामेंट में दूसरी हार है टीम का ने अटरन रेट पहले से ही बहुत खराब है ऐसे में टीम अपने दम पर सूपर आठ के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाएगा न्यूजिलेंड के टॉप ओर ने एक बार फिर टीम को निरास किया टीम के पांच विगट 63 रन पर गिर गए थे इस मैच में वेस्ट इंडीज की और से 49 गेंदो में दो चोक के और छेशकों की मदद से 68 रन बनाने वाले सेरफन रदर फोड को मैन आफ दा मैच से भी नवा जा गया वही नियुजलेंड की तरफ से ट्रेंट बॉंट ने तीन विगट तीम साउथी और लोगी फर गुसन ने दो दो विगट निकाले जबकि कीवी टीम 150 रनों के लक्षा का पीछा करने उतरी तो टीम को अच्छे सुरुवात नहीं मिली हलाकि ग्लैन मैक्सवेल चालिस और मिचल सेंटर 21 रन बना कर थोड़ी उम्मीद जगाई लेकिन अलजारी जोसेफ के चार विगट गुड़ा केस मोती के तीन विगट की बदोलत वेस्ट इंडीज को जीत मिली और टीम लगतार तीसरा मैच जीतने में सफल हुई आखरी दो ओवर में निजिलेंड को काफी महेंगे पड़े और इसी के हार का हार और जीत का अंतर पैदा हुआ